हेलो नमस्ते जी, कैसे हैं सब? आज हम ये वाली ड्रेस बनाएंगे Kanha ji की, पत्तियों वाली। बहुत ही सुंदर ड्रेस है ये। ये मैंने बना रखी है, तो मुझे किसी ने कहा कि आप इसके जैसी एक बना के दिखाइए, तो इसलिए मैं एक बना रही हूँ। अब इसको आप उल्टा करके भी पहना सकते हैं Kanha ji को, ये उल्टी तरफ से भी बहुत सुंदर लगती है। देखो उल्टी तरफ से इसका डिज़ाइन ऐसा लगता है। चाहे तो आप सीधी करके पहना लीजिए, चाहे तो उल्टी करके पहना लीजिए। यही वाली ड्रेस हम आज दूसरे कलर में बनाएंगे। देखो ये वाले इस कलर में हम बनाने वाले हैं। ये कोटी मैंने बना रखी है, इसका लिंक मैं दे दूँगी वीडियो में, और ये मेरे चैनल पे है, कैसे बनाई है आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अब हम तीन चैन लेंगे, एक दो तीन, तीन चैन ली हमने, तो ये एक क्रोशिया काउंट होगा। अब हमें नेक्स्ट चैन में एक तो ये हो गया, नेक्स्ट चैन में एक बार और डबल क्रोशिया, फिर थर्ड चैन में भी एक बार और डबल क्रोशिया। अब हम एक चैन लेंगे, ठीक है। अब फिर अगली ही चैन में हम एक बार और डबल क्रोशिया करेंगे, फिर डबल क्रोशिया, फिर डबल क्रोशिया। तो तीन चैन में तीन बार डबल क्रोशिया हो गया एक चैन के बाद। अब फिर एक चैन और फिर तीन चैन में तीन डबल क्रोशिया, दो और ये हो गया तीन, ठीक है। अब देखो हमारा एक दो तीन और ये एक चैन हो गई है, एक दो तीन और एक ये चैन हो गई है, एक दो तीन। अब हम ऐसे ही करते हुए इसका पूरा राउंड हम कंप्लीट कर लेंगे। अब देखो मैं राउंड के एंड में पहुंच गई हूँ। अब मैं एक चैन लूँगी और एक डबल क्रोशिया, दूसरा डबल क्रोशिया और ये हो गया तीसरा डबल क्रोशिया। अब मैं यहाँ वापस ये, ये मेरा पहला एक चैन लेके इसको यहाँ मैं स्लिप स्टिच से जॉइन कर दूँगी। तो मेरा ये राउंड पूरा कंप्लीट हो गया है। देखो आप इसमें ये तीन तीन के और एक चैन, मेरे पास दस पत्तियाँ बनी हैं इसमें। One two three four five six seven eight nine और एक टेन, ठीक है। तो दस पत्तियाँ टोटल हो गई हैं। तो अब हम दूसरा राउंड शुरू करते हैं। एक दो तीन, तीन की चैन ले ली है मैंने और ये एक डबल क्रोशिया। अब ये जो हमारा पहला वाला है ना, तीन में जो पहले वाला है, इसी को हम ऐसे उठा लेंगे, फ्रंट पोस्ट बनाएंगे इसमें आगे से लेते हुए।
और ये ऐसे बनाना है जैसे हमने एक, ऐसे दो एक साथ नहीं निकालने, एक एक बार निकालना है। एक, दो और तीन, ठीक है। इसी में हम दोबारा भी निकालेंगे, एक, दो और तीन, ठीक है। अब हम जो है हमारा बीच वाला, इसमें भी फ्रंट पोस्ट ही बनाएंगे, लेकिन इसमें एक बार बनाएंगे। एक, दो और तीन, ठीक है। ये तीन बार में हमें पूरा कंप्लीट करना है। अब ये जो हमारा तीसरा बचा है, अब इसमें हम दो बार बनाएंगे। ये तरीका आप देख लो कि ये हमें फ्रंट पोस्ट बनाना कैसे है। जैसे हमने एक बार, दूसरी बार निकाला, अब ये तीसरी बार, तीन बार फंदा निकालना है तब एक ये कंप्लीट होगा। इस तरह बनाने से ढीला ढीला नहीं लगेगा। देखो ये इसमें दो बार बनाया पहले में, सेकंड में हमने एक बार बनाया और थर्ड में फिर हमने दो बार बनाया। तो ये तीन थे तो अब ये पाँच हो गए। एक, दो, तीन, तीन थे और अब ये पाँच हो गए हैं, ठीक है। तो ऐसे ही अब हमारे फंदे बढ़ते चले जाएंगे पत्ती की से। अब जो हमारी जो एक चेन है, अब इसमें बनाते हैं हम। इसमें हमें एक बार डबल क्रोशिया बनाया और एक चेन बनाई, फिर इसी में एक बार और डबल क्रोशिया बना दिया। तो ये एक चैन थी हमारी, तो अब इसमें हमारे दो हो गए और बीच में एक चैन हो गई है। अब हमारे फिर वही आ गए पत्ती वाला। तो जो पहला वाला है उसको हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और इसमें हम बनाएंगे ऐसे ही डबल क्रोशिया, वापस इसी में डाल लेंगे, फिर एक, दो और तीन, ठीक है। तो एक में दो बार हो गया, जो बीच वाला है इसमें एक ही बार बनाएंगे डबल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट बनाते हुए। अब फिर इसमें फ्रंट पोस्ट थर्ड वाले में, इसमें हम टू बार फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। एक बार हो गया है, अब सेकंड भी इसी में हम बनाएंगे फ्रंट पोस्ट। जो हम आगे से धागा लेके बनाते हैं उसको फ्रंट पोस्ट कहते हैं, जो पीछे से धागा लेके बताते हैं उसको बैक पोस्ट कहते हैं। अब देखो ये पत्ती बन गई है वापस से, तीन थे, तीन के ऊपर पाँच हो गए हैं। फिर हमारी ये एक चेन आ गई है, इस चेन में हम फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक चेन लेंगे और फिर वापस इसी में डबल क्रोशिया। फिर हमारी पत्ती का वर्क आ गया है। तो जो हमारा पहला डबल क्रोशिया उसके ऊपर फ्रंट पोस्ट बनाते हुए इसमें हम दो बार बनाएंगे इसी में, बनाने का तरीका आप देख लेना, देख के ही ज़्यादा अच्छा समझा जाएगा। बीच वाले में एक बार बनाएंगे और थर्ड वाले में दो बार बनाएंगे। अगेन इसी में बनाएंगे। अब हमारी फिर ये चैन आ गई है, इसमें फिर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक चैन लेंगे, इस चैन का हमें ध्यान रखना है ज़रूर, फिर डबल क्रोशिया। तो अब हमारा इस वाले राउंड में कैसे काम चलेगा देखो, जो हमारा ये पहले वाला है इस पे हमें दो बार बनाना है, बीच वाले में एक बार बनाना है, जो थर्ड वाला इस पे भी दो बार। जो हमारी चैन होगी है इसमें एक डबल क्रोशिया, एक चैन, फिर एक डबल क्रोशिया। तो ऐसा ही ये राउंड पूरा हम कंप्लीट कर लेंगे, यहाँ तक आ जाएंगे। देखो राउंड के एंड में मैं आ गई हूँ, मेरी एक पत्ती का वर्क बचा है। अब मैं आपको ये भी करके दिखा देती हूँ। देखो ये चैन है एक, इसमें एक डबल क्रोशिया, एक चैन, फिर से एक डबल क्रोशिया। अभी हमारी पत्ती का है, इसे उठाएंगे सब थर्ड में से जो पहले वाला होता है इस पर हम बनाएंगे फ्रंट पोस्ट, एक दो तीन। ये धागा हमें पूरा तीन बार में कंप्लीट करना है ताकि ये ढीला ढीला ना लगे, खिंचा खिंचा सा लगे, गुथा गुथा। वैसे हम डबल क्रोशिया दो बार में कंप्लीट कर देते हैं, ये हम तीन बार में कंप्लीट करते हैं ताकि फिनिशिंग ज़्यादा आए। एक दो तीन। अब ये थर्ड वाला है, इसमें हम टू टाइम बनाएंगे, वन टू थ्री, एक बार और इसी में बनाएंगे, वन टू और ये थ्री। ठीक है, अब हमारे ये एक चैन बची है, इसमें हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन बनाएंगे और फिर वापस इसी में डबल क्रोशिया बनाएंगे और ये यहाँ पे हम इसको जोड़ देंगे सेल्फ स्टिच से। ठीक है, तो मेरे दो राउंड कंप्लीट हो गए हैं और घेर बनना थोड़ा थोड़ा स्टार्ट हो गया है। पत्तियाँ तो थोड़ी ऊपर जाके तैयार होंगी। अब हम तीसरा राउंड कंप्लीट करेंगे। ये जो हमारे दो बनाए थे ना हमने एक में, तो इसमें जो पहले वाला है हम पहले वाला उठाएंगे, पहले वाले पे बनाएंगे फ्रंट पोस्ट।
एक बार बन गया। अब सेकंड टाइम भी इसी पे बनाएंगे हम। जो सबसे शुरू वाला है उस पर हमें दो बार बनाना है, जो सबसे लास्ट वाला है उस पर दो बार बनाना है, और जो बीच वाले हैं उन पे सब पे एक एक बार बनाना है। देखो ये सेकंड पे हम एक बार बनाएंगे, थर्ड पे भी हम एक बार बनाएंगे और फोर्थ पे भी हम एक बार बनाएंगे। अब जो हमारा फिफ्थ आया है, फिफ्थ पे हम बनाएंगे दो बार, एक दो तीन, इसी पे हम दोबारा बनाएंगे। दो बार बनाना है इस पे, तो इसी में हम फिर से बना देंगे एक बार। अब देखो ये शुरू में दो हो गए, लास्ट में दो हो गए, शुरू में दो एक, ठीक है, और ये लास्ट में भी दो हैं, और एक दो तीन चार। अब हमारे पास इसमें दो बढ़ गए हैं। अब हमारा ये आ गया है चैन वाला वर्क जिसमें हमने दो बनाए थे। अब की बार हम इसमें करेंगे पीछे से बैक पोस्ट, बैक पोस्ट बनाएंगे पीछे से धागा लेते हुए, और बनाने का तरीका वही होगा, एक एक दो और तीन। जैसे हम फ्रंट पोस्ट बना रहे हैं ना, वैसे ही हम बैक पोस्ट बनाएंगे। फिर भी जो एक चैन थी उसमें एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक चैन लेंगे, फिर इसी में डबल क्रोशिया बना देंगे जो चैन है उसी में चैन लेने के बाद। तो ये हमारा एक यहाँ पे बढ़ जाता है हर बार, और एक एक हमारा पत्तियों के दोनों तरफ बढ़ रहा है। जो दो थे वो उसका एक बैक पोस्ट उधर हो गया, एक बैक पोस्ट इधर हो गया, ठीक है। तो अब देखो हमारा ये इस तरह चलेगा। बीच में ये चैन ज़रूर बनानी है, हमें ध्यान देना है चैन का हर बार। अब हमारा ये आ गया है और पत्ती वाला, सबसे शुरू वाला फ्रंट पोस्ट उठाया, उसमें एक बार फ्रंट पोस्ट बनाया और उसी में हमने दोबारा बना दिया फ्रंट पोस्ट। तो दो बार बन गया है इसमें ये। अब हमारा जो बीच का वर्क है ये, इस पे हम एक एक बार तीनों पे बना लेंगे फ्रंट पोस्ट। इस वाले पे जाके हमें दो बार बनाना है। और जो ये हमारी पत्ती है, देखो मैंने यहाँ दो बार बनाए, फिर एक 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 एक, फिर लास्ट वाले पे दो बार बना दिया है।
अब जो हमारा ये वर्क है, इसे बैक पोस्ट बना लेंगे हम। जो हमारा चैन वाला वर्क जो चल रहा है वो, इसमें बैक पोस्ट बनाया। फिर जो बीच की चैन लेते हैं हम एक, वहाँ पे दो बार बनाना है हमें सिंगल डब, डबल क्रोशिया। एक चैन ली, फिर इसमें सिंगल डबल क्रोशिया। तो इसमें दो हो गए हैं वापस से। ये हर बार ऐसे ही होते रहेंगे। जहाँ चैन होगी वहाँ पे ऐसे ही एक डबल क्रोशिया, एक चैन, एक डबल क्रोशिया। और साइडों जो बचेंगे उनका बैक पोस्ट बनाना है। ठीक है, अब हमारा फिर पत्ती का वर्क आ जाएगा। ऐसे ही हम कंप्लीट कर लेंगे इसको राउंड को। देखो मैं राउंड के एंड में पहुँच गई हूँ। बस मेरा वो चैन वाला वर्क बचा है। देखो इसको मैं बैक पोस्ट बनाऊँगी पहले। एक जो मेरा ये है, एक डबल क्रोशिया, इसको बैक पोस्ट बनाऊँगी। ये मैंने बैक पोस्ट बना लिया है। जो एक चेन है इसमें डबल क्रोशिया बनाऊंगी, एक एक चेन लूँगी, फिर इसी में डबल क्रोशिया बनाऊंगी और जो ये एक डबल क्रोशिया है इसको बैक पोस्ट बना लूँगी। ये बन गया बैक पोस्ट और अभी से यहाँ पे मैं ज्वाइन कर दूँगी। जो हमारे चैन लेते हैं हम तीन, थर्ड चैन में जाके मैं इसको ज्वाइन कर दूँगी सिंगल डबल क्रोशिया। ये सेल्फ स्टिच से ज्वाइन होगी। तो मेरे अब तीन राउंड कंप्लीट हो गए हैं। थोड़ी थोड़ी देखो पत्तियों की शेप भी आ रही है। चलो चौथा राउंड कंप्लीट शुरू करते हैं। अब हमारा देखो जहाँ हम दो बनाते हैं हमें शुरू वाला उठाना होता है, ये वाला किनारी वाला। इसमें हम फिर से बनाएंगे दो बार और फिर हम सब में एक एक बार बनाते हुए एक एक बार फ्रंट पोस्ट बनाते हुए हम चले जाएंगे। फ्रंट पोस्ट बनाने का तरीका आपने देख लिया है। जैसे ऐसे धागा निकाला, एक बार निकाला, दो बार निकाला और ये तीन बार निकाला। तो ये हमारा फ्रंट पोस्ट बनाने का तरीका है। और ऐसे ही करते हुए हम लास्ट में आ जाएंगे पत्ती के। जैसे हमने सब पे बनाया है, हमारा लास्ट बचा है ये, ये वाला, इस पे हम दो बार बनाएंगे। पत्ती के दोनों किनारों पे हमें एक एक बढ़ाना होता है, तो इसलिए हम एक में दो बार बनाते हैं। देखो एक बार बना लिया, इसी में हम दोबारा बना देंगे। ऐसे ही जब पत्ती शुरू होती है उसमें उधर भी हम दो बार बनाते हैं। तो हमारी ये पत्ती बननी शुरू हो गई है।
अब हमारा जो ये चैन वाला वर्क है, अब की बार इसमें देखो दो इधर हो गया, दो इधर हो गया, तो ये हमारा बैक पोस्ट बनेगा। जैसे हम फ्रंट पोस्ट तो हम आगे की तरफ से उठा के बनाते हैं, बैक पोस्ट पीछे की तरफ से उठा के बनाते हैं। एक बन गया, अब एक और बढ़ गया था तो एक बार और हो गया है, ये एक दो और तीन। अब आगे है ये सिंगल चैन जो हमने चैन बनाते हैं हम हर बार एक, तो इस चैन में हमें ऐसे सिंपल डबल क्रोशिया बनाना है एक बार, ठीक है। एक चैन लेनी है और इसी में फिर वापस से एक बार फिर से बना देना है, तो हमारा यहाँ भी एक फंदा हर बार बढ़ जाता है। अब हमारे जो दो डबल क्रोशिया है इन्हें हम बैक पोस्ट बना लेंगे, एक दो तीन, और इस वाले को भी हम बैक पोस्ट बनाएंगे, एक दो तीन। इधर से देखो ये हमारा जो मैं बैक पोस्ट बना रही हूँ ये ऐसा वर्क चलेगा, ठीक है। आगे जब थोड़ा बड़ा हो जाएगा जब अच्छे से दिखेगा, तो उल्टा होने के बाद भी ये जो ये है ना ये चेन, इसका हमें ध्यान रखना है हर बार। ये चेन हमें लेनी ही लेनी है, क्योंकि अगर देखो इस इधर बढ़ गए, इधर बढ़ गए और एक हमारा यहाँ पे बढ़ता है हर बार, तो हमारे फंदे ऐसे बढ़ते चले जाते हैं इसमें। ऐसे ही ये राउंड कंप्लीट कर लेंगे। अब मैं आ गई हूँ राउंड के एंड में और फिर ये back post, second back post और ये एक चैन में एक बार डबल क्रोशिया, एक चैन, फिर से इसी में डबल क्रोशिया और फिर से बैक पोस्ट। और सेकंड बैक पोस्ट। हम वर्क को जॉइन कर देंगे स्लिप स्टिच से। ये हो गया वर्क जॉइन। तो देखो, देख रहे हैं ना पत्तियाँ, थोड़ी थोड़ी सी पत्तियाँ उभर के आने लगी हैं। हमारे चार राउंड कंप्लीट हो गए हैं। ऐसे ही मैं इसमें सेवन राउंड बनाऊंगी। तो पांचवा राउंड शुरू करते हैं। एक दो तीन, ये सबसे शुरू वाला उठाया, ये राउंड शुरू किया है, इसमें फर्स्ट वाले एक बार बना लिया, इसी में हम दूसरी बार भी बना लेंगे। बस ये ध्यान रखना है कि हमें फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट बनाना है और बैक पोस्ट के ऊपर बैक पोस्ट बनाना है। पत्ती के शुरू में इधर भी बढ़ाना है और पत्ती के एंड में उधर उस साइड भी बढ़ाना है। तो शुरू में भी दो बनाने और एंड में भी दो बनाने, बीच में सब में एक एक बार बनाते जाना है। फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट के ऊपर बैक पोस्ट। जैसे ए हम ऐसे नीचे से उठाते हैं इसको, इस तरह धागा लिया और एक, दो और ये तीन, फिर ऐसे नीचे से बहुत इजीली हो जाता है, कोई इतना ऐसा नहीं कि आपको देख के लगे कि कठिन है, आराम से बुना जाता है। तो ये हमारा ऐसे करते हुए आप ये कंप्लीट कर लें। ये दो हैं, देखो इधर वाले में मैं बना दूंगी फ्रंट पोस्ट, और ये जो मेरा अब एक बचा है इसमें ये वाला लास्ट वाला, इसमें मैं बनाऊंगी दो बार, क्योंकि पत्ती के उस सिरे पे भी हमें बढ़ाना होता है और इस सिरे पे भी हमें बढ़ाना होता है, तभी हमारी पत्ती फूली फूली दिखाई देती है। तो ये देखो उधर भी बढ़ा दिया, इसमें मैंने एक में दो बार बना दिया है। तो ये तो मेरे फ्रंट पोस्ट हो गए सारे। देखो पत्ती की शेप आई गई है, कितनी सुंदर लग रही है। अब हमारे आ गया बैक पोस्ट। बैक पोस्ट भी हर बार एक बढ़ जाता है, एक इधर और एक इधर। तो हमारे अब ये देखो ये धागा है ना, इसे यहाँ से ये ऐसे पीछे से डालते हैं इसमें, और यहाँ से धागा लेके ऐसे निकालते हैं। और इसे भी बनाने का तरीका वही है, एक, दो और ये तीन, ठीक है। इसमें हमें बढ़ाना नहीं है, जितने हैं उतनों के ऊपर ही उतने ही बैक पोस्ट करते जाना है, ठीक है। और ये मैंने तीनों बना लिए हैं। अब जो हमारा बीच का ये चल रहा है एक चेन वाला, इसको हमें पूरा एंड तक जब तक में हमारा वर्क चलेगा ऐसे ही चलाना है। एक डबल क्रोशिया, एक चेन और फिर से एक डबल क्रोशिया। ये काम हमारा ऐसे ही चलता रहेगा, तभी हमारी ड्रेस में शेप आएगी। फिर अब हमारे जो वे बैक पोस्ट बचे हैं तो ये हम पूरा राउंड ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। मैं वर्क के एंड में आ गई हूँ। देखो ये पत्ती मैंने बचा लिए थे दो तीन डबल क्रोशिया आपको दिखाने के लिए।
ये दो हैं, इनमें से एक जो इधर वाला है इसमें तो एक बार ही बनाएंगे और इस वाले में दो बार बनाएंगे। ये लास्ट है हमारा, इसमें हम दो बार बनाएंगे। पत्ती के शुरू वाले में और लास्ट वाले में दो दो बार बनाना है हमें। बस बढ़ाने का आप ध्यान रखिए, गिनती करते रहिए। जितना आपकी एक पत्ती में होगा उतना सब में होना चाहिए। ऐसे ही बैक पोस्ट की गिनती करते रहिए, नहीं तो जब हम घटाएंगे तो फिर दिक्कत होगी, किसी में दो बच जाएंगे, किसी में चार, तो ऐसा अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए जब भी आप बढ़ाएं अपनी पत्तियों को गिनती करके मैच कर लें। तो मेरा ये राउंड कंप्लीट हो गया है। अब मैं इसे यहाँ पे थर्ड वाले में ज्वाइन कर दूँगी। और ऐसे राउंड को थर्ड वाली चैन में ज्वाइन करें तो इक्वल राउंड आते हैं, ऊपर नीचे नहीं होता है। देखो आप पत्तियों की शेप कितनी सुंदर सी लग रही है अभी से ड्रेस। तो मेरी ये दस पत्तियाँ हैं टोटल, मैं आपको काउंट करके भी दिखा रही हूँ। तो आप, आप मेरे थर्टी फंदे थे तो दस पत्तियाँ बनी हैं, आपके इक्कीस होंगी तो सात बनेंगी। ठीक है, ये मेरे पांच राउंड कंप्लीट हो गए हैं, छः और सात। मैं दो राउंड इसमें और बनाऊंगी अभी। तो चलिए बनाते हैं। चलिए छठा राउंड कंप्लीट शुरू करते हैं। तीन की चेन बना लिए। फिर हमारे देखो ये जो दो हैं इनमें से मैंने शुरू वाला उठाया है, इसमें मैं फिर से फ्रंट पोस्ट बनाते हुए इसी में दोबारा बना लूँगी। देखो आप, आपको कितना समझ में आएगा पता नहीं, लेकिन मैं बहुत अच्छे से बताने की कोशिश कर रही हूँ। तो ऐसे ही मैं करते हुए यहाँ तक आ जाऊँगी, वर्क के एंड तक। मैं वर्क के एंड में आ गई हूँ। सब में सिंगल सिंगल फ्रंट पोस्ट करते हुए ये सबसे लास्ट वाला बच्चा है, इसमें मैं फिर से दो बार बनाऊँगी। देखो ये इसमें दो बार बना दिया मैंने। अब हमारे ये आ गया बैक पोस्ट। ऐसे पीछे से क्रोशिया डाला और इसमें से ऐसे एक दो तीन। बस ये बनाने का तरीका आप ये डबल, जब हम सिंगल क्रोशिया बनाते हैं तो ऐसे बनाना है हमें तीन बार लेते हुए धागा। देखो ये हमारी जो एक की चेन चली आ रही है, इसमें अब हम ऐसे सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे। सिंपल डबल क्रोशिया हम ऐसे बनाते हैं, देखो दो में एक साथ निकाल लेते हैं और ये, ये तो हमारा सिंपल वाला हुआ। और जो हमारा ये फ्रंट पोस्ट और हम जो बैक पोस्ट बना रहे हैं इसमें हम दो बार नहीं तीन बार धागा लेते हैं, जैसे एक दो और ये तीन। तो इससे थोड़ी फिनिशिंग ज़्यादा आ जाती है।
देखो पत्ती के शुरुआत में आ गई हूँ मैं। ये दो हैं, इनमें से जो फर, फर शुरू वाला है इसमें हम ऐसे एक दो थ्री इसी में हम दोबारा बनाएंगे। तो हमें ये सात राउंड तक बढ़ाने हैं, मतलब हमारा ये छठा राउंड चल रहा है। अब ऐसे ही करते हुए इसमें दो बार ऐसे ही करते हुए पूरा राउंड कंप्लीट कर लूँगी। ठीक है, ये देखो मेरा छठा राउंड कंप्लीट, छः छः राउंड कंप्लीट हो गए हैं। एक और बनाना है मुझे, तो चलिए शुरू करते हैं। एक दो तीन। अब हम इसमें फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। ये सेवेंथ राउंड शुरू हो गया है, इसी में दोबारा बनाएंगे। एक दो तीन। तो ये शुरू में बढ़ गया है। अब पूरा बनाते हुए मैं पत्ती के एंड तक पहुंच जाऊंगी। अब देखो ये दो बचे हैं, इसमें से जब ये वाला है इसमें तो मैं सिंगल ही बनाऊंगी ऐसे, और जो हमारा लास्ट वाला है इसमें मैं डबल बनाऊंगी, दो बार फ्रंट पोस्ट, क्योंकि अभी ये सातवां राउंड है तो इसमें भी हमें बढ़ाने ही है। आठवें राउंड से हमारे घटने शुरू होंगे। तो देखो अब हमारे ये हमारा ये लास्ट राउंड है जिसमें हम बढ़ा रहे हैं, फिर बाकी ये सब देखो ये कंप्लीट करते हुए मैं वर्क के एंड में देखो इधर से कितना सुंदर सा लग रहा है ये वर्क, अभी छोटा है। देखो ये मैं इसे पूरा राउंड कंप्लीट करके देखो मैं वर्क के एंड में आ गई हूँ और ये बैक पोस्ट बना लूँगी। बस इसमें ये सातवें राउंड का यही वर्क बचा है। इसमें बैक पोस्ट बनाते हुए मैं पत्ती के पास पहुंच जाऊंगी। तो ये मैं बीच में आ गई हूँ जहाँ चैन है, तो इस चैन में हम ऐसे ही सिंपल डबल क्रोशिया, एक चैन और फिर डबल क्रोशिया। ये वर्क हमारा बिल्कुल लास्ट तक, जब तक ड्रेस बनती रहेगी ऐसा ही चलता रहेगा, तभी इसमें एक सुंदर सा डिज़ाइन निकल के आएगा। फिर से डबल क्रोशिया, बैक पोस्ट, तो ये मैं यहाँ तक कंप्लीट कर लूँगी। देखो ये कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके यहाँ सेल्फ स्टिच से इसको ज्वाइन कर देंगे। ऐसा ज्वाइन करने से बिल्कुल इक्वल घेर आता है, कहीं भी ऊंचा नीचा नहीं होता है। अब हमारी पत्तियाँ यहाँ से मुड़नी शुरू हो जाएंगी। देखो यहाँ तक हमने इसमें बढ़ाए हैं और यहाँ से मुड़ने शुरू हो गए हैं। तो ऐसे ही हमारे इस राउंड इस वाले में भी अभी तक हमारे बढ़े थे, अब हम घटाएंगे इनको।
तो अब हम घटाना शुरू करते हैं। चलो आठवां राउंड स्टार्ट करते हैं।
अच्छा
तीन की चैन ले ली और ये हमारा जो पहले वाला है इससे उठाएंगे, फ्रंट पोस्ट ही बनाना है। एक दो, ये दो है ना हमारे, तो इन्हें इसमें ही रोक के रखना है हमें, दो का एक नहीं बनाना है। फिर अगले वाला उठाएंगे, एक वाला उठा लिया, अब अगले वाला उठाएंगे। अब इसमें भी हम एक बार और ये दो बार, ठीक है। अब हमारे पास ये टोटल कितने बचे, तीन। अब तीनों में हम एक बार में बना लेंगे। जैसे हमने किनारों पे बढ़ाए हैं ऐसे ही हम किनारों पे घटाएंगे एक एक करते हुए। अब सब में हम एक एक बार फ्रंट पोस्ट बनाते हुए, जैसे नीचे से बनाते हुए आए हैं ऐसे ही बनाते हुए चले जाएंगे, यहाँ तक आ जाएंगे। ये दो बचा के रखेंगे बाकी। अब देखो मेरे ये दो बचे हैं, तो इन्हें देखो फिर घटाने का तरीका। ये हमने पहला उठाया, एक बार बनाया, दो बार बनाया, ये दो हमने इसमें ही रोक लिए। अब हमने ये दूसरा उठाया, एक बार बनाया, दो बार बनाया। अब हमारे पास ये तीन बचे हैं, इन तीनों में से एक बार हम निकाल देंगे, ठीक है। तो एक हमारा इस साइड घट गया और एक उस साइड घट गया। अब हम ऐसे ये बैक पोस्ट के ऊपर बैक पोस्ट हम जैसे नीचे से बनाते आए ऐसे ही बनाते हुए आएंगे। इनमें ना हमें कोई घटाना होता है ना बढ़ाना होता है, बस हमारी जो ये एक की चैन हर बार बनती है उसे हमें ऐसे ही बनाते जाना है जैसे हम नीचे से बनाते हुए आए हैं। इसमें कोई भी बदलाव नहीं होगा। तो देखो जहाँ एक चैन है वहाँ आगे है, जो एक इसे हम बैक पोस्ट बना लेंगे। चैन पे आ गए हैं, इसमें हम एक डबल क्रोशिया, एक चैन और एक ये डबल क्रोशिया। फिर वापस से ये सारे बैक पोस्ट बना लेंगे। बैक पोस्ट बना के यहाँ हम आ जाएंगे। दोनों किनारों पे हमें इनके घटाना है, तो हम चलिए फिर से किनारे पे आ गए हैं हम। जो हमारा ये शुरू वाला है इसको हम उठाएंगे फ्रंट पोस्ट ही। एक बार बनाया, दो बार बनाया, ये दो हमें इसमें ही रोकने हैं। फिर अगले वाला उठाना है, एक बार बनाया और दो बार बनाया, और जो हमारे तीन है तीनों को एक साथ बना लिया, तो हमारा एक फंदा कट जाता है। इस तरह पत्ती में घुमाव आ जाएगा। और ये सब हमें ऐसे ही सम पे सिंगल सिंगल करते हुए, सिंगल फ्रंट पोस्ट करते हुए हम पत्ती के एंड तक पहुंच जाएंगे।
पत्ती के एंड में आगे हैं, अभी दो बचे हैं, तो फिर से हम इन्हें ऐसे ही करते हुए उठाएंगे। देखो ये पहले वाला उठा लिया, एक दो, इन दोनों को इसमें ही रोक लिया और फिर से ये उठाया तो एक बार दो बार। अब इन तीन, ये तीन हो गए, तीनों को एक साथ बना देंगे। तो अब हमारे जैसे बढ़े थे एक एक करके, ऐसे ही एक एक करके ये सारे घटेंगे। देखो ऐसे पत्ती में घुमाव आना शुरू हो गया है। ये हमारा ड्रेस का आठवां राउंड चल रहा है, तो ऐसे ही हमारी ये पत्ती मुड़ती चली जाएगी। बैक पोस्ट के ऊपर बैक पोस्ट, और ये पूरा राउंड हम कंप्लीट कर लेंगे। देखो अब ये एक पत्ती बची है, बाकी मैंने बना दी है। अब फिर इसमें भी आपको दिखाती हूँ। सबसे शुरू वाला उठाया, एक दो, फिर नेक्स्ट उठाया, एक और दो। अब ये तीन बचे हैं, तीनों में एक साथ निकाल दो। फिर एक के ऊपर एक बनाते हुए वर्क पत्ती के एंड तक आना है। यहाँ तक आ जाएंगे। पत्ती के एंड में आ गई हूँ मैं। देखो ये फ्रंट पोस्ट उठा लिया दो बार, ये दो फंदे बचे हैं। फिर ये उठाया एक बार दो बार, और ये इन तीनों को एक साथ कर दिया। अब बैक पोस्ट के ऊपर बैक पोस्ट बनाया। बनाने का तरीका सेम रहेगा, एक दो तीन, जो यहाँ बीच में हम बनाते हैं। देखो ये यहाँ पे जो हम तीन की चैन लेते हैं, उसे थर्ड चैन में हम इसको हमेशा ज्वाइन करते हैं, तो इससे ना राउंड में फिनिशिंग ज़्यादा आती है। देखो आप देख रहे होंगे पत्ती में घुमाव आ गया है। अब नौवां राउंड स्टार्ट करते हैं। तीन की चैन ली, फिर हमने ये जो दो लिए थे इन दोनों को हमें एक साथ उठाना है। ऐसे अब हमें सिंगल सिंगल नहीं उठाना है। ये ये जो हमने तीन बनाए थे ना एक साथ, तीनों को एक साथ उठाना है। एक और ये दो, दो इसमें रोक लिए। फिर नेक्स्ट उठाएंगे तो एक दो तीन हो गए, तीनों को एक साथ हम निकाल देंगे। यहाँ आ जाएंगे वर्क के एंड में, ऐसे एक के ऊपर एक बनाते हुए फ्रंट पोस्ट।
ये यहाँ पे थोड़ा मिस हो गया था, सॉरी। अब हम बैक पोस्ट बना लेंगे। देखो ये ये जो हम घटाते हैं ना, ये ये दो एक साथ जुड़ गए हैं, तो इसे हमें पूरे को ही ऐसे इसके नीचे से ऐसे निकालना है। तो एक और दो, तो ये दो फंदे हमारे बच गए इसमें। फिर नेक्स्ट वाला लेना है, तो एक और एक ये दो, तीन का एक बना दिया। तो जैसे हमने एक एक करके बढ़ाया है, ऐसे ही एक एक करके ये घटेंगे, तो ये शेप अच्छी सी आ जाएगी इसमें। देखो मुड़ाव आ गया है ना पत्तियों में, तो ऐसे ही हम ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लेंगे। मैं राउंड कंप्लीट करके एंड में आ गई हूँ। तो देखो ये हमारा थ्री की चैन का थर्ड वाली चैन होती है, उसमें हम इसको ज्वाइन कर देंगे। एक दो तीन, फिर से हम राउंड स्टार्ट करेंगे। ये जो दो हैं हमारे, इनके नीचे से हम ऐसे ले लेंगे, एक दो, फिर ये ऐसे ही अगले वाला उठाएंगे, एक दो। अब तीनों को, इन तीनों को एक साथ हम निकाल देंगे। तो पूरा राउंड ऐसे ही ये ऐसे एक बैक पोस्ट बनाएंगे। बस इसका ध्यान रखना है कि जहाँ हम चैन बनाते हैं वहाँ एक सिंगल क्रोशिया, डबल क्रोशिया, जैसे ये ये एक डबल क्रोशिया, एक चैन और एक ये डबल क्रोशिया। हमें ये हर बार बिल्कुल सही से बनाते जाना है, तो इससे हमारी ड्रेस में एक अलग सा ही शेप आ जाती है और हमारे फंदे बढ़ते हुए चले जाते हैं धीरे धीरे। देखो फिर से मैं यहाँ आ गई हूँ पत्ती पे, इन दोनों के नीचे से हम ये जो जुड़े हुए हैं ऐसे उठा लेंगे इसे, एक दो, ये दो हमारे बच गए हैं। फिर नेक्स्ट उठाएंगे एक और ये दो, तो ये तीन हो गए। हम तीनों के नीचे से हम ऐसे निकाल देंगे। ऐसे ही हम देखो कितनी सुंदर पत्तियां बन गई हैं इसकी। तो राउंड कंप्लीट करके आपको दिखाऊंगी।
ये राउंड के एंड में पहुंच गई हूँ मैं, जहाँ से शुरू किया था बिल्कुल। अब हम यहाँ से ये बैक पोस्ट बना लेंगे। एक हमारा बैक पोस्ट बचा हुआ है, एक बनाने के बाद फिर हम यहाँ ये थर्ड वाली चैन में इसको स्लिप स्टिच से, कई बार थोड़ा सा क्रोशिया में दिक्कत हो जाती है, ये यहाँ पे हम इसको सही करके दिखाना देखो ये हो गया, ठीक है। अभी हमारे थोड़े से बचे हैं घटाने के लिए, तो हम इसे भी कंप्लीट कर लेंगे। देखो कितना सुंदर सा पैटर्न बन रहा है ये। ऐसा ही है हमारे बिल्कुल, जब सारे घट जाएंगे तो बहुत सुंदर सी पत्तियां निकल के आएंगी। चलो राउंड को शुरू करते हैं। तीन की चैन, फिर से यही जो घटाए थे, सेम ही पैटर्न है हर बार घटाने का, जैसे बढ़ाने का सेम पैटर्न था वैसे ही घटाने का भी सेम पैटर्न है। बस आपको ध्यान रखना है कि जो हम घटाते हैं वो एक साथ दो होते हैं, तो उन दोनों के नीचे से हमें धागा लेना होता है और बाकी सब पे हम फ्रंट पोस्ट बनाते चले जाते हैं। ऐसे तीनों के साथ एक, तीनों में को एक साथ निकाल लें, ऐसे ही करके यहाँ तक हम आ जाएंगे। <clears throat> इन दोनों को हम फिर साथ घटाएंगे। पूरा राउंड ऐसे ही कंप्लीट करते हुए अब मैं वर्क के एंड में पहुँच चुकी हूँ। ये देखो, ये यहाँ हमने इसको ज्वाइन कर दिया। एक, एक, दो, दो या दो राउंड में और घट जाएंगे। एक सेवन तक बढ़े थे और सेवन राउंड में ही ये घटेंगे, तो टोटल इसमें फोर्टीन राउंड होंगे। शुरू करते हैं राउंड तीन के चाहिए। देखो ये इसके नीचे कोई एक, दो, दो है ना फंदे, देखो इसमें दो फंदे हैं। अब नेक्स्ट वाला उठाएंगे, एक और दो, तीन हो गए हमारे फंदे, और ये तीनों में से एक साथ निकाल देंगे। सबसे शुरू वाले में करना है, सबसे लास्ट वाले में ही करना है हमें। तो देखो ये तीन हो गए हैं, तीनों में को एक साथ हम निकाल देंगे। अब सब पे बैक पोस्ट बनाएंगे। बैक पोस्ट बनाने का भी वही तरीका है सेम जो शुरू से चला आ रहा है। जो फ्रंट पोस्ट है, बस फ्रंट वाले को ऊपर की तरफ से उठाना होता है और बैक पोस्ट वाले को पीछे की तरफ से उठाना होता है। तो यहाँ तक आ जाएंगे। देखो मैं वर्क के एंड में आ गई हूँ। अब मैं इसको ये जो ये थर्ड चैन होती है इसमें यहाँ पर स्लिप स्टिच से ऐसे ज्वाइन कर दूँगी। और देखो एक दो तीन चार पाँच, मेरे पाँच फंदे बचे हैं। एक राउंड मेरा और कंप्लीट हो गया। तीन से हमने शुरू करा था, लास्ट में भी हमारे तीन ही बचेंगे। तो एक इधर और एक इधर हम हमारा ये हो जाएगा। शुरू करते हैं। ये एक दो, दो हो गए हमारे। अब ये नेक्स्ट बीच वाला एक दो, और हम इसे तीनों को एक साथ निकाल लेंगे। अब हमारा ये जो बीच में एक है इसको हम बना लेंगे सिंगल फ्रंट पोस्ट। तो अब हमारे फिर से इसको उठाया, एक दो, इन दोनों को एक साथ उठाया, क्योंकि ये जुड़े हुए हैं ऊपर से, जो तीन को तीन का एक बनाते हैं तो जुड़ना, ये तीन का एक भी। देखो हमने तीन से शुरू किया था और अब हम तीन पे ही आ गए हैं। एक तो यहाँ भी हमारे तीन ही हो गए हैं। देखो एक दो और ये तीन। तो ऐसे ही आप एक एक करके बढ़ाते चले हैं, ऐसे ही हम एक एक करके घटाते चले हैं, तो इसलिए हमारी पत्ती बिल्कुल बराबर बनी है। अभी मेरा राउंड कंप्लीट नहीं हुआ है, अब कंप्लीट करूँगी मैं पूरा राउंड। मैं आपको ऐसे ही इसको बिछा के दिखा रही हूँ कितनी सुंदर सी पत्तियाँ निकल के आई हैं। तो ये मैं पूरा राउंड कंप्लीट करके आपको दिखाऊंगी। देखो ये उल्टा भी कितना प्यारा लग रहा है और सीधा तो लग ही सुंदर रहा है एकदम गजब। तो ये पूरा राउंड में एक कंप्लीट कर लूँ, लास्ट राउंड है ये हमारा। देखो मैं वर्क के एंड में पहुंच गई हूँ। <clears throat> बस ये जो हमारे बीच की चैन थी नीचे से ही बढ़ते हुए आ रहे हैं। तो ऐसा अगर आप हर बार सही से बढ़ाएंगे तो ऐसा पैटर्न बनता हुआ चला जाएगा। फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट, बैक पोस्ट के ऊपर बैक पोस्ट, और जहाँ सिंगल क्रोशिया एक चैन है वहाँ सिंगल क्रोशिया और एक चैन। देखो यहाँ पे ये ऐसे सिंपल सिंगल क्रोशिया बनाना है, एक चेन बनानी है और यहीं पे फिर सिंगल क्रोशिया बना देना है। फिर ये सभी बैक पोस्ट बनाने हैं। I hope so आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि बैक पोस्ट या फ्रंट पोस्ट मैं कैसे बना रही हूँ। तो ये हम पूरा आ जाएंगे। देखो कितना प्यारा सा वर्क लग रहा है ये।
देखो मैं वर्क के बिल्कुल एंड में पहुंच गई हूँ और ये यहाँ मैं इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर दूँगी। ये मेरा राउंड और एक बार में लेके धागा इसका काट दूँगी। तो ये देखो धागा मैंने काट दिया है और ये मेरी ड्रेस बनके प्रॉपर तैयार है। देखो कितनी प्यारी सी Kanha ji की dress बनी है। मैंने अपने लिए ग्रीन कलर में ये बना रखी है पहले से, लेकिन मुझे किसी ने कहा था कि आप इसको बना के दिखाओ, तो इसलिए मैंने ये बनाई है। मेरे पास ये ऊन रखी थी तो मैंने इसी में बनाया। देखो ये पत्तियाँ इसी से जुड़ी हैं, कोई अलग पत्तियाँ नहीं है। देखो कितना सुंदर सा पैटर्न बन के आता है इसका। बस थोड़ा सा काउंटिंग का ध्यान रखें कि आप ना जो चैन है हमारी उनकी गिनती सही से करें, जब बढ़ाएं तब भी और जब घटाएं तब भी। आप इसे उल्टी तरफ से पहनाएं Kanha ji को तो भी ये उतनी ही प्यारी लगती है। चाहे तो आप इसमें मोती लगा सकते हैं, आप देखो सजाने को तो आप कैसे भी सजा सकते हैं इसको। देखो कितनी प्यारी सी बन के आई है। अभी हम इसकी बाउंड्री बनाएंगे ग्रीन कलर से। जैसे इसकी बना रखी है ना हमने ग्रीन पे रेड कलर से, इस पर ग्रीन कलर से इसकी हम अब हम बाउंड्री बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बाउंड्री बनानी। ऐसे मैंने नोट लगा ली है। अब यहाँ से इसे मैं जो हमारी चेन है इसमें डालूंगी और ऐसे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर दूंगी। अब हम हर चैन में एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए जाएंगे। इस धागे को इसी के साथ पकड़ लेंगे ताकि ये जुड़ जाए इसी में। ऐसे निकाला और ये इन दोनों को एक कर दिया। फिर नेक्स्ट चैन में अब हम हर चैन में एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। सिंगल क्रोशिया मतलब हमें क्रोशिया के ऊपर धागा नहीं लेना है, बस ऐसे ही डाला और धागा लिया और बुन दिया। तो ऐसे ये किनारी इस पर बनती चली जाएगी। हमें इसी तरह पूरे राउंड पे हमें इसे किनारी बना लेनी है। पहले हम चारों तरफ बनाएंगे, उसके बाद पत्तियों के ऊपर बनाएंगे किनारी। I hope so आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा कि मैं जैसे बना रही हूँ। आप भी बनाएं अपने Kanha ji के लिए ये सुंदर सी पोशाक। देखो ये इस तरह बनता हुआ चला जाएगा। न ज़्यादा आप ज़्यादा टाइट हाथ से बनाएं, न ज़्यादा लूज से, बस हर चेन में एक बार।
ये जहाँ हम यहाँ आगे हैं इस पर जहाँ हमारी चेन है, यहाँ हम ऐसे दो बार बना देंगे, ठीक है। तो उससे थोड़ा सा घेर पे फ़र्क नहीं पड़ेगा। फिर नेक्स्ट में एक बार, फिर नेक्स्ट में एक बार। जहाँ हमारी ये सिंगल चेन आएगी यहाँ पे हम दो बार बनाएंगे और यहाँ पे सब पे एक एक बार। देखो मैं वर्क के एंड में आ गई हूँ। ये मेरे पास दो तीन चेन बची है, इन्हें भी मैं कंप्लीट कर देती हूँ। देखो अपने हाथ से बनाने के और कन्हैया जी को पहनाने की खुशी कुछ और ही होती है। आप भी बनाएं और पहनाएं। अब मैं इसे धागे को यहाँ पे कट कर दूँगी और पत्तियों को <clears throat> पत्तियों पे हमें कैसे बाउंड्री बनानी है अब हम वो देखेंगे। देखो कितनी क्लियर सी ये किनारी बन के तैयार हुई है हमारी। अब हम पत्तियों के चारों तरफ किनारी करेंगे। जैसे हमने इसके चारों तरफ किनारी करी है ऐसे ही इन पत्तियों के ऊपर भी हम किनारी करेंगे और गले पे भी बना देंगे। I hope तो आपको आता ही होगा सबको बनाना, लेकिन फिर भी चलो देख लेते हैं। हम यहाँ से शुरू करेंगे। मैंने धागा जोड़ लिया है। अब देखो हमारे जो ये पत्तियों की सबसे फ्रंट वाला है, ये ऐसे हम पत्तियों को ऐसे किनारी करके देखेंगे। यहाँ पे ऐसे देख सकते हैं जो ये किनारी सी बनी हुई है डोली, तो हमारा ये डबल क्रोशिए है सब। तो डबल क्रोशिए में हम ऐसे हुक डालेंगे और एक डबल क्रोशिए में हम दो बार बना लेंगे, तो जिससे झोल भी नहीं आएगा और हमारी किनारी अच्छी बनेगी। तो जैसे ये एक डबल क्रोशिया है, इसमें हम दो बार बना लेंगे, क्योंकि ये लंबाई में है और हमें इसके साइड साइड बनाना है। तो ऐसे एक में हम अगर दो बार बनाएंगे तो वो उसकी हाइट डबल क्रोशिया जितनी हो जाएगी। वन में टू टाइम हमें बनाना है और जो सबसे किनारे वाला है उसको हमें लेना है बनाने के लिए, तभी पत्ती का लुक अच्छा सा नज़र आएगा। तो ऐसे ही आप बनाते हुए किनारे तक आ जाए। कोई भी डबल क्रोशिया आपको छोड़ना नहीं है। पत्ती का किनारा आप ऐसे उठा के पकड़ लें और एक डबल क्रोशिया में दो बार करते हुए देखो ऐसे।
जैसे आपको दिख ही रहा होगा तो ऐसा आके यहाँ पे आ जाएंगे, इधर से फिर हम इसको टर्न करेंगे। देखो हम वर्क के यहाँ तक आ गए हैं। तो यहाँ पे भी आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। वापस जब यहाँ तक आ जाए, वापस आप इधर से धागा इधर ले आए, फिर यहाँ पे आप बना लें, फिर यहाँ पे दो बार बनाएं और फिर आगे ऐसे ही बनाते हुए चले जाएं। तो वर्क अपने आप घूम जाएगा ऐसे ही। बस ये ध्यान रखना है, एक डबल क्रोशिया में दो बार बनाना है। देखो ये वर्क घूम के पत्ती की शेप आ गई है इसमें। तो आप ऐसे ही यहाँ पे इसको बनाते हुए, और ये आपको धागा अब तोड़ना नहीं है, आप यहाँ आइए, यहाँ आओ, यहाँ से फिर ये करते हुए इसमें इधर चले जाओ, इधर से इधर, फिर इधर और फिर इधर, ऐसे ही करते हुए हम ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखो मैं वर एक पत्ती के इधर आ गई हूँ एंड में, मैं आपको यहाँ इधर से इधर आना बता देती हूँ। तो आप जैसे ये इस पत्ती का है तो इस पत्ती से डायरेक्ट आप इधर वाली पत्ती का किनारा उठा लीजिए, इसमें दो बार बना लीजिए और ऐसे ही बनाते हुए पत्ती के दूसरे छोर तक पहुंच जाइए। एक डबल क्रोशिया में दो बार सिंगल क्रोशिया। बस ये ध्यान रखना है, जो सबसे किनारे वाला आपका डबल क्रोशिया आपको वो उठाना है, सबसे किनारे वाला, ध्यान देके, क्योंकि जो सबसे किनारे वाला नहीं उठाओगे तो पत्ती में उतनी फिनिशिंग नहीं आएगी। जैसे इधर है ये, इधर देखो ध्यान से, ये जो किनारे किनारे हैं ये वाले उठाने हैं आपको इसमें, इन सब में दो दो बार बनाते हुए आपको इसको आ जाना है। वर्क के पूरे एंड तक हम पहुंच जाएंगे। <clears throat> देखो मैंने पूरे में किनारी बना दी है, इसके गले पे भी बना दी है और एक ड्रेस मेरी ये है। तो आप मुझे बताना ज़रूर आपको ये ड्रेस कैसी लगी, और आप भी अपने कन्हैया जी के लिए बनाइए। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। देखो पत्तियाँ कितनी खूबसूरत बनी हैं, एकदम सुंदर। कोई मुझसे कह रहा था कि ये पत्तियाँ ऐसे तो कैसे बनाई आपने, आपने अलग से बना के लगा रखी है इसमें। <laughs> मैंने कहा नहीं, तो उन्होंने कहा कि आप बना के दिखाइए। मैं कहा चलो ठीक है, मैं एक ड्रेस और बना के दिखाती, तो इसलिए मैंने ये ड्रेस बनाई है। प्रभु आप सबको खुश रखे। ओके, बाय बाय, मिलती हूँ फिर अपने किसी और नेक्स्ट वीडियो में। नमस्ते।